सावधान प्रारंभ करते हैं। जय श्री ओम नमः सिद्धेभ्यः। नमो हरिहन्ताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सब साहुणं। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणी मंगलम कुंद कुंदार्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनं। तज्जयति परम ज्योति समं समस्तेरनन्त पर्याय दर्पण तल इव सकला प्रतिफलति पदार्थ मालिका यत्र परमागमस्य जीवं निषेध्य जात्यन्ध सिन्धुर्विधानं सकल नैबिलसितानां विरोधमथिनं नमाम्यनेकान्तम् विरोधमथिनं नमाम्यनेकान्तम्। चंद्रकांति की सूर तेज की इंद्र विभव की चाह करें, ऐसी कांति तेज अरु वैभव अभिनंदन प्रभु सहज धरें। गुण अनुपम अच्छे हैं जिनवर, क्या महिमा का गान करूँ। हृदय विराजो अभिनंदन प्रभु, निजानंद रस पान करूँ, निजानंद रस पान करूँ। आचार्य अमृतचंद देव द्वारा विरचित यह पुरुषार्थ सिद्धि उपाय नामक ग्रंथ, जो कि अनुपम है, अद्भुत है, 226 श्लोकों में निबद्ध है और 226 श्लोकों के माध्यम से हमको अध्यात्म प्रवृत्ति का संगम दिखा रहा है, हमको पुरुषार्थ सिद्धि का उपाय बता रहा है, सुखी होने का उपाय बता रहा है। ऐसे इस ग्रंथ पर हमारी चर्चा चल रही है।
श्रावक अधिकार चल रहा है, उसमें सम्यक दर्शन नाम का अधिकार चल रहा है। क्या कह रहे हैं आचार्य अमृतचंद देव, क्या कहना चाह रहे हैं आचार्य अमृतचंद देव, क्या कह रहे हैं आचार्य अमृतचंद देव, ये आवश्यक नहीं है हमें जानना, लेकिन क्यों कह रहे हैं ये जानना आवश्यक है। क्यों कह रहे हैं, किस बात को किस अपेक्षा से कह रहे हैं, वो अभिप्राय जानना आवश्यक है। तो यहाँ हमारी चर्चा चल रही है श्लोक नंबर 22 पर। उससे पहले ये कह चुके हैं कि मुक्ति का मार्ग, पुरुषार्थ सिद्धि का उपाय तो रत्नात्रय ही है, सेवन तो रत्नात्रय का ही करना चाहिए। और यदि रत्नात्रय का सेवन नहीं कर पाओ, मीन्स मुनि धर्म का सेवन नहीं करना चाहिए, मुनि धर्म का सेवन नहीं कर पाओ तो श्रावक धर्म अंगीकार करना चाहिए, और श्रावक धर्म में भी रत्नात्रय का सेवन करना चाहिए। और वो रत्नात्रय का सेवन कर किस क्रम में किया जाए कि पहले सम्यक दर्शन धारण करना चाहिए, लेकिन प्रयोजन सम्यक दर्शन का नहीं होना चाहिए, प्रयोजन रत्नात्रय का होना चाहिए। सम्यक दर्शन ही का करना चाहिए। कह रहे हैं कि तत्रादो सम्यक्त्वम, कि सबसे पहले सम्यक दर्शन ग्रहण करो, लेकिन प्रयोजन सम्यक दर्शन का नहीं, प्रयोजन रत्नात्रय का होना चाहिए। वो भावना रत्नात्रय की होनी चाहिए, भावना मात्र सम्यक दर्शन की नहीं, क्योंकि प्रयोजन तो वही है, प्रयोजन तो रत्नात्रय ही है, प्रयोजन सम्यक दर्शन नहीं है, प्रयोजन रत्नात्रय है और उस प्रयोजन की पूर्ति में ये एक स्टेप है, प्रयोजन नहीं है ये हमारा, हमारा प्रयोजन तो रत्नात्रय है। और वास्तव में रत्नात्रय भी प्रयोजन नहीं है हमारा। वास्तव में परमार्थ प्रयोजन क्या है, परमार्थ प्रयोजन क्या है हमारा?
सिद्धत्व अवस्था को प्राप्त करना।
हाँ,
सिद्ध अवस्था को प्राप्त करना है।
सिद्ध अवस्था को प्राप्त करना हमारा प्रयोजन नहीं है।
हाँ, यही।
निज में रमण।
सिद्ध अवस्था, मैंने एक दिन कहा था कि उस सिद्ध पर्याय की क्या कीमत हमारे ज्ञायक स्वभाव के आगे।
हम्म।
उस वो सिद्ध पर्याय की क्या कीमत, वो सिद्ध पर्याय प्रति समय जो सिद्ध पर्याय निकल रही है उस ज्ञायक स्वभाव की कीमत है वास्तव में तो। और इसीलिए यहाँ कहा पुरुषार्थ सिद्धि का उपाय रत्नात्रय को नहीं कहा है। पुरुषार्थ सिद्धि उपाय ग्रंथ में पुरुषार्थ सिद्धि का उपाय रत्नात्रय को नहीं कहा गया है कि अरे लिखी है, श्लोक लिखा है, रत्नात्रय को कहा है कि लिखा है श्लोक, लेकिन कह चुके हैं पहले ही अचलम चैतन्यम प्राप्नोति, इसका नाम पुरुषार्थ सिद्धि उपाय है।
उस अचल ज्ञायक स्वभाव को प्राप्त करने का नाम पुरुषार्थ सिद्धि उपाय है। परमार्थ प्रयोजन तो वो है। परमार्थ प्रयोजन सिद्धावस्था नहीं है हमारा। परमार्थ प्रयोजन हमारा सिद्धावस्था नहीं है। परमार्थ प्रयोजन तो हमारा ज्ञायक स्वभाव को जानना है। और वो आनंदमयी, वो आनंद स्वरूप ज्ञायक स्वभाव को जानने पर रमणता अपने आप होती है। वो रमणता बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है रमणता। प्रयोजन तो हमारा जानना है उस ज्ञायक स्वभाव को, फिर बाकी सारे काम तो अपने आप होते हैं। तो परमार्थ प्रयोजन तो ज्ञायक स्वभाव को जानना है। ज्ञायक स्वभाव को जानने पर रत्नात्रय होते हैं, तो व्यवहार प्रयोजन रत्नात्रय है, और उस व्यवहार में भी व्यवहार सम्यक दर्शन प्रयोजन है। तो यहाँ क्या कह रहे हैं कि सर्वप्रथम सम्यक दर्शन अंगीकार करना चाहिए, मृत्यु का वर्ण करके भी, अखिल यत्नेन, अखिल सब प्रकार के प्रयासों से एकमात्र यही कार्य करने योग्य है। उसी की चर्चा स्वरूप उस सम्यक्त्व का क्या लक्षण है, उसका लक्षण यहाँ बाईस नंबर के श्लोक में बता रहे हैं कि उस सम्यक्त्व का लक्षण कहते हैं। देखो क्या कह रहे हैं, पढ़ते हैं एक बार श्लोक। जीवा जीवादीनां तत्त्वार्थानां सदैव कर्तव्यं श्रद्धानं विपरीताभिनिवेश विविक्तमात्मरूपम तत्। जीव अजीव आदि तत्वार्थों का विपरीत अभिनिवेश रहित श्रद्धान करना ही सदा कर्तव्य है, करने योग्य है, करना चाहिए। कर्तव्य तो एकमात्र यही है। कर्तव्य की बात हमने कल की थी कि क्या होता है कर्तव्य, क्यों करने योग्य है कर्तव्य, और ये विपरीत अभिनिवेश रहित तत्वार्थ श्रद्धान ही क्यों करना है। आप में से कोई उत्तर बताइएगा। तत्वार्थ तत्वार्थ का श्रद्धान क्यों करना है, तत्वार्थ का श्रद्धान ही क्यों करना है हमको? कल बात आ चुकी है इसलिए पूछ रहा हूं मैं। श्लोक में है आंसर, श्लोक में है, आप देख के बता सकते हैं।
विविक्त
हाँ,
आत्मस्वरूप को प्राप्त करने के लिए।
आत्मस्वरूप को प्राप्त करने के लिए नहीं, वो आत्मस्वरूप है, वो श्रद्धान आत्मस्वरूप है, इसलिए आत्मस्वरूप को प्राप्त करने के लिए नहीं। वो श्रद्धान क्या कह रहे हैं, आत्मरूपम ततः, वह श्रद्धान आत्मस्वरूप ही है। उस श्रद्धान से आत्मस्वरूप प्राप्त होता है ये नहीं कह रहे।
आत्मा का
आत्मरूपम ततः, वह श्रद्धान आत्मरूप ही है, उस श्रद्धान से आत्मरूप प्राप्त होगा ऐसा नहीं है, वो श्रद्धान आत्मरूप ही है, इसीलिए वो श्रद्धान करना है।
अच्छा अच्छा।
आत्मरूप ही है, इसीलिए तत्वार्थ के श्रद्धान करना ही एकमात्र हमारा कर्तव्य है, दूसरा कोई कर्तव्य नहीं है। ये बात यहाँ पे कही थी। तत्वार्थ श्रद्धान के दो प्रकार बता दिए थे।
जी
आप करना।
हाँ।
यही तो यही तो हम कह रहे हैं कि आत्मस्वरूप प्राप्त करना है है और उसे प्राप्त करना है। यही तो आप कह रही है हम कह रहे थे।
हाँ, नहीं, श्रद्धान तो आत्मरूप ही है।
बात तो सही है।
श्रद्धान आत्मरूप ही है।
वो प्राप्त करना है।
आत्मरूप को प्राप्त नहीं करना है, उस आत्मरूप को जानना है। कह सकते हैं, मैं गलत नहीं, देखो गलत तो कुछ भी नहीं है। मैंने एक दिन कहा था कथन तो कोई गलत होता ही नहीं है। कथन तो कोई गलत नहीं होता, कथन गलत नहीं है वो। आत्मरूप ही है, आत्मरूप है, आत्मा का रूप है, इसीलिए वो श्रद्धान करना है, क्योंकि वो आत्मा का रूप है। मी, मेरा कहने का अर्थ इतना है, श्रद्धान से आत्मरूप प्राप्त नहीं होगा, वो श्रद्धान अपने आप में आत्मरूप है। वो श्रद्धान ही अपने आप में आत्मस्वरूप है। तत्वा श्रद्धान के दो प्रकार किए थे, कौन कौन से प्रकार किए थे?
हम्म, सामान्य विशेष।
हाँ, सामान्य तत्वार्थ श्रद्धान और विशेष तत्वार्थ श्रद्धान। कौन सा तत्वार्थ श्रद्धान अच्छा कहा था?
हम्म। दोनों ही कोई खराब कोई नहीं है।
दोनों ही अच्छे।
हाँ, कि दोनों ही बराबर हैं, दोनों में कोई अंतर नहीं है, रंच मात्र भी अंतर नहीं है दोनों श्रद्धान में।
बराबर है। दो क्या चीज़ है?
और उसके बाद जीव तत्व की चर्चा की थी हमने, तीन प्रकार के जीव तत्व हैं, शुद्ध जीव तत्व, अशुद्ध जीव तत्व और मिश्र जीव तत्व।
बोलो। दो प्रकार।
वो किस अपेक्षा कहे जा रहे हैं, वो सारी बात हमने कल कर ली थी। अभी चलते हैं आगे अजीव तत्व की तरफ। <clears throat> देखो अजीव तत्व में क्या कह रहे हैं, जो चेतना गुण से रहित है वे पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश और काल, ये पाँच प्रकार के अजीव तत्व हैं। उनमें देखो पहले पुद्गल द्रव्य की बात करते हैं। कल हमने बात कर ली थी अजीव तत्व की थोड़ी सी, पुद्गल द्रव्य पर बात करते हैं आगे। देखो क्या कह रहे हैं, स्पर्श, रस, गंध, वर्ण संयुक्त अणु तथा स्कंद के भेद से दो प्रकार का है।
हाँ हाँ
स्पर्श, रस, गंध, वर्ण संयुक्त है, स्पर्श, रस, गंध, वर्ण से संयुक्त है और अणु और स्कंद के भेद से दो प्रकार का है। पुद्गल दो प्रकार का होता है कि ज्यादा प्रकार का होता है?
पुद्गल तो पुद्गल एक ही प्रकार है।
नहीं, एक प्रकार तो नहीं है, परमाणु और स्कंद दो तो है ही, दो तो कही रहे हैं यहाँ पे।
दो हो जाएँगे।
हाँ हाँ हाँ।
ऐसे तो दो हो जाएँगे।
पर
पुद्गल तो पुद्गल ही है।
नहीं, पुद्गल तो क्या, वो बात ठीक है आपकी, परमाणु है तो परमाणु तो परमाणु ही है, पुद्गल तो वो परमाणु ही है वास्तव में।
ये तो शुद्ध परमाणु है। हम्म।
हम्म,
पुद्गल तो वास्तव में परमाणु ही है, लेकिन मेरा कहने का अर्थ है पुद्गल के दो ही भेद हैं कि ज्यादा हैं और?
स्कंद तो अनेक प्रकार के हो गए ना फिर।
और पुद्गल के दो भेद में है कि शुद्ध भी है अशुद्ध भी है स्कंद है ऐसे है।
नहीं, वो भी तो है ही, मैं तो इसलिए पूछना चाह रहा हूँ कि पंचास्तिकाय याद है कि नहीं, पढ़ चुके हो आप इसलिए।
हम्म,
अच्छा।
वहां पंचास्तिकाय में आचार्य कुंद कुंद देव ने पुद्गल द्रव्य के चार भेद किए हैं,
हाँ चार भेद करें।
है ना। वहां पे चार भेद किए हैं, स्कंद, स्कंद देश, स्कंद
स्कंद स्कंद
हाँ देश विदेश सही है सही याद आ गया।
प्रदेश और परमाणु। ये चार भेद किए हैं वहां पे, इसलिए मैंने पूछा आपसे बस कि
प्रदेश और परमाणु।
मैं याद कर रहा था
वहां चार चार भेद किए हैं, स्कंद, स्कंद देश, स्कंद प्रदेश और परमाणु। चार प्रकार की पर्याय कही है, एक स्कंद पर्याय, एक स्कंद देश, एक स्कंद प्रदेश और एक परमाणु।
देश कहूँ प्रदेश
यहाँ पे मुख्य रूप से दो, यहाँ दो की बात की है, यहाँ स्कंद देश और स्कंद प्रदेश स्कंद में ही है। मीन्स वो स्कंद देश और स्कंद प्रदेश जो है वो स्कंद का ही है, एक तरीके से पार्ट तो स्कंद ही है वो, इसलिए भेद कोई मतलब कुछ मतभेद नहीं है उसमें, दो भेद कहने में और चार भेद कहने में।
हम्म, हम्म,
वहां पर चार भेद कहे हैं या दो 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 भेदों की बात की जा रही है, अणु और स्कंद।
कहूँ।
अच्छा तो याद हम्म, कुछ तो दिक्कत।
ठीक है। उनमें जो एकाकी अविभागी परमाणु है उसे अणु कहते हैं, है ना।
हम्म,
हम्म।
उसको तो क्या कह दिया, अणु है। एक तो अणु है जो एकाकी है, अविभागी है, जो वास्तव में पुद्गल है।
शुद्ध।
पुद्गल है परमाणु।
जो वास्तव में पुद्गल है वो तो अणु ही है। उसके बाद तो दो पुद्गल द्रव्यों को मिलकर बनी पर्याय है।
शुद्ध परमाणु।
वास्तव में प्योर बात, प्योर की बात करें तो परमाणु ही पुद्गल है।
शुद्ध परमाणु है जो है।
हाँ, उनमें जो एकाकी अविभागी परमाणु है उसे अणु कहते हैं, और अनेक अणु मिलकर स्कंद रूप होने पर स्कंद कहलाता है।
हम्म। हम्म।
जब अनेक अणु मिल जाएं तो स्कंद बन जाता है और स्कंद को स्कंद कहते हैं।
हम्म। हम्म।
स्कंद देश किसे कहते हैं?
हम्म।
स्कंद देश किसे कहते हैं पता है? स्कंद देश, स्कंद प्रदेश।
दो या दो से अधिक अणु
नहीं वो तो स्कंद हो गए वो तो स्कंद हो गए। तो उसके दो आ,
दो या दो से अधिक है देश में तो।
स्कंद देश और स्कंद प्रदेश का पता है क्या? चलो मैं एक मिनट बात करके आगे बढ़ते हैं।
एक एक, एक
देखो, स्कंद में तो अनंत परमाणु है,
हम्म
हम्म।
अनंत परमाणु मिलके भी स्कंद है।
प्रदेश में।
स्कंद देश है तो स्कंद ही, लेकिन जितने परमाणुओं से स्कंद बना हुआ है उसके आधे परमाणुओं से जो बना है उसको कहते हैं स्कंद देश।
उससे आधे। वो उत्तर प्रदेश। हम्म आधे।
और जितने परमाणुओं से स्कंद देश बना हुआ है उसके आधे परमाणुओं से जो बनता है उसको कहते हैं स्कंद प्रदेश।
उससे आधे। आधे।
वहाँ पर जयसेनाचार्य देव ने उदाहरण दिया है सोलह परमाणुओं को लेकर। याद आ गया होगा आपको, सोलह परमाणुओं का पिंड वो स्कंद है, उसके आधे आठ परमाणुओं का पिंड स्कंद देश है, उसके
हम्म।
रुपया के साथ लगा।
आधे चार परमाणुओं का पिंड
रुपया को लगा लो अठन्नी चौवन्नी।
हाँ ठंडी चवन्नी।
स्कंद प्रदेश है और एक परमाणु है। तो दो अणु, तीन अणु ये स्कंद प्रदेश हैं, पाँच अणु, छह अणु, सात अणु ये स्कंद देश हैं, और नौ अणु, दस अणु, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह अणु ये स्कंद है।
अच्छा।
इस प्रकार से डिवाइडेशन है उसका, लेकिन यहाँ दो की बात की जा रही है। यहाँ स्कंद दो अणु से लेके और सारे अणुओं के स्कंद को स्कंद ही कहा जा रहा है। यहाँ पर अनेक अणु मिलकर स्कंद रूप होने पर स्कंद कहलाता है।
हाँ,
तो ये तो हो गए दो भेद पुद्गल द्रव्य के, एक अपेक्षा दो भेद हो गए, एक अपेक्षा चार भेद हो गए, और एक अपेक्षा छह भेद भी हैं।
हम्म। छह भेद है पुद्गल के।
तो पुद्गल द्रव्य के छह भेद की बात भी यहाँ कह रहे हैं, अथवा पुद्गल द्रव्य के छह भेद हैं।
हम्म।
छह भेदों के नाम याद हैं आपको?
हाँ हाँ ये तो पढ़े।
स्थूल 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 सूक्ष्म सूक्ष्म स्थूल सूक्ष्म सूक्ष्म सूक्ष्म।
सूक्ष्म
हम्म कि दो दो शब्द याद रखने हैं, एक स्थूल और एक सूक्ष्म।
सूक्ष्म
सूक्ष्म।
स्थूल को दो बार बोल दो, स्थूल को एक बार बोल दो, एक बार स्थूल को सूक्ष्म के साथ बोल दो, एक बार सूक्ष्म को स्थूल के साथ बोल दो, एक बार सूक्ष्म बोल दो, एक बार सूक्ष्म को दो बार बोल दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है। तो स्थूल स्थूल क्या होता है कि काष्ठ पाषाण आदि जो छेदे भेदे जाने पर बाद में मिले नहीं, उन्हें स्थूल स्थूल पुद्गल कहते हैं।
हम्म, कहते हैं।
कि जैसे लकड़ी है, पत्थर है, तो इनको यदि अलग अलग किया जाए, लकड़ी को काट दिया जाए, तो काटने के बाद जुड़ नहीं सकती वो अब,
दो टुकड़े हो गए।
हम्म।
स्थूल है।
है ना। देखो स्थूल तो किस स्थूल सूक्ष्म किस प्रकार से भेद किए जाते हैं कि जो इंद्रिय गम्य है उसको स्थूल कहा जाता है, जो इंद्रिय गम्य नहीं है उसको सूक्ष्म कहा जाता है।
हम्म। सूक्ष्म कहा जाता
तो स्थूल स्थूल मतलब बहुत ज्यादा इंद्रिय गम्य है, बहुत ज्यादा स्थूल है। ऐसे काष्ठ पाषाण आदि जो छेदे भेदे जाने पर बाद में मिलते नहीं है, बाद में मिलेंगे नहीं।
हम्म।
बर्तन है, धातुएँ हैं, वो सब ले लेना, काष्ठ पाषाण आदि में सब चीजें आ गई, धातुएँ आ गई और सब चीजें आ गई, कपड़ा भी आ गया, सब चीजें हैं उसमें। कपड़े को भी यदि अलग दो दो हिस्से कर दिए, काट दिया बीच में से, तो जुड़ेगा नहीं वो। अब जुड़ेगा तो उसमें गांठ आएगी, वो गांठ को जुड़ना नहीं कहते। जो छेदे भेदे जाने पर बाद में मिले नहीं, उसे तो कहते हैं स्थूल स्थूल पुद्गल, वो तो स्थूल स्थूल पुद्गल के खाते में गया। दूसरा है स्थूल कि जो जल, दूध, तेल आदि द्रव पदार्थों की तरह छिन्न भिन्न होने पर फिर तुरंत ही मिल जाए।
जैसे जल है, दूध है, तेल है, कि उनको अलग अलग करो तो अलग अलग हो जाते हैं, मिल भी जाते हैं। भाई एक भगोनी में दूध है, उसको दो गिलासों में किया तो अलग अलग हो गया, और दोनों गिलासों को बाद में मिला भगोनी में डाल दिया तो अलग अलग रहेंगे कि मिल जाएगा, कि मिल जाएगा, दोनों गिलास भगोनी रूप हो जाएँगे, है ना। तो जल, दूध, तेल आदि तो तरल पदार्थ हैं, उनको छिन्न भिन्न होने पर तुरंत मिल जाते हैं, उनको स्थूल पुद्गल कहते हैं। इसमें कुछ है नहीं समझाने वाला, ये पंचास्तिकाय में भी है, ये उदाहरण वहां पे है पूरे, मतलब मैं की पूरी बात यहाँ कह दी है एक तरीके से देखा जाए तो। तीसरे नंबर पर है स्थूल सूक्ष्म।
हम्म।
स्थूल है लेकिन सूक्ष्म है, है ना। स्थूल सूक्ष्म और सूक्ष्म स्थूल में क्या अंतर है? स्थूल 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 तो अलग हो गए, और सूक्ष्म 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 अति सूक्ष्म वो भी अलग हो गए, लेकिन स्थूल सूक्ष्म और सूक्ष्म स्थूल में अंतर क्या है?
सूक्ष्म स्टोन तो गंधारी है आँख से दिखाई नहीं देती।
इन दोनों में क्या अंतर है? स्थूल सूक्ष्म सूक्ष्म स्थूल, नाम तो एक साथ ही है, आगे पीछे नाम है। एक में स्थूल पहले लिखा हुआ है, एक में सूक्ष्म पहले लिखा हुआ है।
और तीसरे नंबर का उसमें दिख, दिखाई देते हैं लेकिन पकड़ नहीं सकते उनको।
ये आँख से दिखती है आँख से दिख हम्म,
हाँ कि देखो, या, याद रखने के हिसाब से स्थूल सूक्ष्म, स्थूल है लेकिन सूक्ष्म है,
हम्म।
पकड़।
स्थूल होते हुए भी सूक्ष्म है, इसलिए कह रहे हैं स्थूल सूक्ष्म है।
हम्म।
और सूक्ष्म होते हुए भी स्थूल है, इसलिए कह रहे हैं सूक्ष्म स्थूल,
शब्द गंधादि।
हम्म।
है ना। कि मीन्स यहाँ पे जो ये भेद किए ना, स्थूल होते हुए भी सूक्ष्म है और सूक्ष्म होते हुए भी स्थूल है, वो मुख्य रूप से बात की गई है नेत्र इंद्रिय के आधार से।
हम्म। हम्म।
हम्म बराबर।
नेत्र इंद्रिय से आधार से कि स्थूल है, दिखाई दे रहे हैं, लेकिन फिर भी सूक्ष्म है, और इधर सूक्ष्म है, दिखाई नहीं दे रहे, फिर भी स्थूल है।
हम्म,
हम्म।
तो नाम से याद रखें, स्थूल सूक्ष्म, स्थूल होते हुए भी सूक्ष्म, और सूक्ष्म स्थूल, सूक्ष्म होते हुए भी स्थूल है।
हम्म। हम्म। हम्म, ले,
तो स्थूल सूक्ष्म में क्या दिया? आताप, चांदनी, अंधकार आदि जो आंख से दिखाई पड़े किंतु पकड़ने में ना आए।
हम्म। हम्म। पकड़ नहीं सकते हैं।
कि प्रकाश, चांदनी आदि, वहां प्रकाश लिखा है पंचास्तिकाय में, या आताप लिखा है, बात वही है, वो सूर्य का प्रकाश ही कोई आताप कहा जाता है।
हम्म।
तो सूर्य की रोशनी है, दिखाई तो दे रही है हमको, लेकिन पकड़ नहीं पा रहे हम। चंद्रमा की चांदनी दिखाई तो दे रही है हमको, लेकिन पकड़ नहीं पा रहे हम। दिखाई तो दे रही है, स्थूल है क्योंकि दिखाई दे रही है हमको, लेकिन सूक्ष्म है कहीं पकड़ नहीं पा रहे उसको हम।
हम्म। हम्म। हम्म,
जैसे लकड़ी को पकड़ रहे थे, जल को पकड़ पा रहे थे, वैसे हम प्रकाश को पकड़ नहीं पा रहे, वैसे हम चांदनी को पकड़ नहीं पा रहे, इसलिए सूक्ष्म है वो, स्थूल नहीं है।
पकड़ नहीं पा।
स्थूल होते हुए सूक्ष्म है क्योंकि दिखाई दे रही है लेकिन पकड़ नहीं पा रहे, इसलिए उसको कहते हैं स्थूल सूक्ष्म।
और सूक्ष्म स्थूल में क्या है कि दिखाई नहीं पड़ेगा, इतना छोटा है कि दिखाई नहीं पड़ेगा,
हम्म।
इंद्रियों द्वारा।
लेकिन इंद्रियों से जान सकते हैं, इसलिए स्थूल है।
हम्म।
इंद्रिय गम्य है इसलिए स्थूल है, आंखों से दिखाई नहीं दे रहा है इसलिए सूक्ष्म है, इसलिए सूक्ष्म होते हुए भी स्थूल है। कि जो शब्द गंध आदि आंख से दिखाई ना पड़े किंतु अन्य इंद्रियों से ज्ञान में आवे, उन्हें सूक्ष्म स्थूल कहते हैं।
हम्म। हम्म, हाँ, हम्म।
जैसे शब्द है कि शब्द दिखाई तो नहीं दे रहा है, हम बोल रहे हैं तो शब्द दिखाई तो नहीं दे रहा, शब्द कहाँ है, कहाँ बोला जा रहा है, शब्द
कानों से कानों से।
हम्म।
दिखाई नहीं दे रहा हमको, लेकिन कानों से सुनाई दे रहा है।
हम्म। इंद्रियों। हम्म।
हम्म।
इंद्रिय गम्य है, पता चल रहा है हमको शब्द है।
हम्म।
गंध दिख तो नहीं रही हमको गंध, लेकिन आ घ्राणेंद्रिय से पता चल रहा है हमको कि गंध है।
हम्म।
तो ऐसे उसमें लगाना जो शब्द गंध आदि आंख से दिखाई ना पड़े किंतु अन्य इंद्रियों से जानने में आवे, उनको कहते हैं सूक्ष्म स्थूल। फिर उसके बाद है सूक्ष्म कि जो कार्माण स्कंद आदि बहुत परमाणुओं के स्कंद हैं, परंतु सूक्ष्म क्यों है वो? क्यों इंद्रिय गम्य नहीं है, परंतु इंद्रिय गम्य नहीं है उन्हें सूक्ष्म कहते हैं।
हम्म।
है तो स्कंद, है तो स्कंद के वेद छह की छह, लेकिन ये सूक्ष्म किसको कह रहे हैं?
हम्म।
जो इंद्रिय गम्य नहीं है, जो ना आंखों से दिखाई देते हैं, ना कान से सुनाई देते हैं, ना स्पर्श कर सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना कुछ कर सकते हैं। उनको यहाँ कह रहे हैं कि कार्माण, जो कार्माण वर्गणा है, कार्माण स्कंद आदि अर्थात कार्माण वर्गणा, तो कार्माण वर्गणाएं बहुत परमाणुओं के स्कंद हैं परंतु
हम्म।
प्रशासन है।
इंद्रिय गम्य नहीं है, उन्हें सूक्ष्म कहते हैं।
हाँ,
यदि कार्माण वर्गणाएं स्थूल सूक्ष्म हो जाएं या सूक्ष्म स्थूल हो जाएं तो क्या क्या होगा?
दिखाई देंगे।
यदि दिखाई देने लग जाएं तो क्या होगा?
दिखाई नहीं पकड़ में आ जाएंगे। <laughs>
यदि कारण वर्गणाएं दिखाई देने लग जाएं तो क्या होगा? पता है क्या होगा? आपको आपको भटकती हुई आत्मा दिखेंगी फिर।
घबरा जाएंगे हम लोग।
हाँ।
फिर आपको भटकती हुई आत्मा दिखेंगी।
हम्म।
क्यों भटकती हुई आत्मा क्यों दिखेंगी फिर?
तो भटकते ही रहेंगे उसमें।
भटकती हुई आत्मा क्यों दिखेंगी?
सामान
देखो, भटकती हुई आत्मा इसलिए दिखेंगी कि हमारी आंखों के सामने यहाँ बहुत सारे जीव हैं अभी भी, और प्रति समय बहुत सारे जीव मरण को प्राप्त कर रहे हैं उसमें से।
हम्म।
और जब जीव और जब जीव विग्रह गति में जाता है तो
बोल रहे हैं भी मर रहे हैं।
हम्म।
कार्मण वर्गणा साथ में रहती है उसके।
हाँ, रहती हैं।
तो यदि हमको कार्मण वर्गणा दिखेंगी तो यहाँ से कोई जीव मरा अभी और वो जा रहा विग्रह गति में, तो हमको वो आत्मा दिखेगी जाती हुई।
हम्म। बात है।
है ना। तो जो कल्पना है ना जगत की, आत्मा भटकती है, वो वो वाली चीज ऐसी हो जाएगी।
हम्म।
सही बात है वो, यदि काम बना दिखने लग जाए तो हमको।
हम्म। हम्म।
उन्होंने जो कल्पना की है ना, कल्पना गलत नहीं है, उनकी कल्पना गलत नहीं है, वास्तव में होता है, क्योंकि एक समय, दो समय, तीन समय मैक्सिमम है, इतने समय तो आत्मा जा ही रही है।
मन पर्याय ज्ञान में दिखेंगी कि नहीं?
तो उस समय तो आत्मा ने शरीर
हम्म।
मन पर्याय
धारण किया नहीं है अभी, तो शरीर तो है नहीं उसके पास अभी, लेकिन कार्मण वर्गणा है उसके साथ में चिपकी हुई है, कार्मण वर्गणा है तो।
बोला।
तो हाँ
मन पर्याय ज्ञान में दिखेंगी? मन पर्याय ज्ञान में दिखेंगी?
ना वैसे दिखेंगी वो।
हाँ, नहीं वहाँ दिख सकती हैं, मन पर ज्ञान का विषय बन सकती हैं।
हाँ तो हम्म,
बनेंगी या नहीं ये नहीं कह सकते, बनेंगी ही, बन सकती हैं। मन पर ज्ञान का विषय, अवधि ज्ञान का विषय भी, अवधि ज्ञान का विषय ही बन सकती है मेरे हिसाब से, कंफर्म नहीं हूं मैं।
सीमा है।
अवधि मन पर्याय ज्ञान का विषय बन सकती हैं, उनको अवधि और मन पर्याय यानी मुनिराजों को जानने में आ सकती हैं, कोई परेशानी नहीं है उसमें।
उसकी तो सीमा है।
इंद्रियों से तो नहीं जानी जाएँगी लेकिन
ऐसा तो आत्मा भी दिख सकती है मन परे वाले को।
है
नहीं दिखेंगी नहीं दिखेगी
आत्मा भी दिख सकती है मन परे वाले को।
नहीं दिख
नहीं, नहीं नहीं दिखेगी
नहीं नहीं, तो पुद्गल
नहीं
आत्मा।
दोष
वो तो केवल ज्ञानी है।
आ, वो पुद
हाँ।
विषय उसका पुद्गल दोष है।
क्योंकि क्योंकि अवधि ज्ञान का विषय पुद्गल है, जीव नहीं
हम्म।
हम्म हम्म।
है। अवधि ज्ञान का विषय जो है पुद्गल है, जीव नहीं है अवधि ज्ञान का विषय।
मन पर्याय ज्ञान का भी विषय है पुद्गल।
मैंने
हाँ, मन पर ज्ञान का विषय भी वही है, मन में उत्पन्न जो हो रहे हैं भाव वो है। तो जीव तो नहीं, आत्मा तो नहीं दिखेगी, कार्मण वर्गणा दिख सकती है, लेकिन दिखेंगी ऐसा मैं कह नहीं रहा, मैंने कहीं पढ़ा नहीं है।
मन पर्याय ज्ञानी को तो दिखती ही अपनी आत्मा, परंतु इससे नहीं दिखेगी।
हाँ, अपनी अपनी देख अपनी तो देखने की मनाही नहीं है, अपनी तो चौथे गुणस्थान वाले को भी अनुभव अनुभव में आती है।
<laughs> हम्म,
अपनी अपनी की तो बात यह है कि लेकिन जो कामड़ वर्गणाओं की बात है वो दिखेंगी उनको, I think.
हम्म।
अब तो आत्मा का भी आकार बना दिया है वैसे।
लेकिन है,
मूर्तियाँ आ गई हैं वो वो आँख कान नाक नहीं देते हैं वैसे वो पीछे का हिस्सा बना बना
देखो
सिद्ध
देते हैं।
वास्तव में आत्मा का जो आकार है ना, वो जो आत्मा आत्मा के आकार की कल्पना की गई है, वो वास्तव में कार्मण वर्गणाओं का आकार है।
हम्म।
वो आत्मा का आकार नहीं है जो कल्पना की गई है ना, वो कार्मण वर्गणाओं का आकार है, क्योंकि कार्मण वर्गणा पूरे प्रदेशों में चिपकी हुई है आत्मा के। तो जैसा आत्मा का शरीर जिस शरीर को छोड़ के जा रहा है वगैरह गति में वही शरीर आकार रहता है जीव का। जब मनुष्य पने से गया है तो मनुष्य पने से गया है तो मनुष्य आकार रहता है।
और जो कद, कद,
तो जो तीन समय है, अगला शरीर धारण नहीं किया तो उस समय वो शरीर आकार तो मनुष्य का ही है आत्मा का।
हम्म। आता रहता है। हम्म।
तो कहीं कामण वर्णा उसी आकार की है, तो वास्तव में वो आकार आत्मा का नहीं है, क्योंकि आत्मा का तो आकार हो ही नहीं सकता।
वो नहीं।
वो तो आक
और ये कटिंग कटिंग वाली जो आती है, प्लेट में जो कटिंग होती है उसमें खाली खाली जगह रहती है।
वो जो सिद्ध भगवान की बनाई जाती है उसकी कह रहे हैं आप?
हाँ
हाँ, तो भाई मैं कह रहा हूँ कि वहां पर भी जो आकार दिखाया जा रहा है ना, वो कार्मण वर्गणाओं का तो नहीं कहेंगे उसको उसको, लेकिन जो अंतिम पुरुषाकार है ना उनका भी, तो जो
पुरुषाकार।
हाँ
अंतिम आकार है, अंतिम जो उनका आकार है उस आकार को दर्शाया गया है वहां पे भी। वहां हमको सिद्ध भगवान की स्थापना कैसे करें, नहीं तो।
चारों तरफ चारों तरफ कार्बन वगैरह लगा लो, चारों तरफ कार्बन वगैरह लगा लो और बीच में निराकार लगा लो उसको।
हाँ हाँ, ये कह सकते हैं, लेकिन वहां पर हम कार्बन वर्गणा इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि कार्बन वर्गणा है नहीं। सिद्ध अवस्था में कार्बन वर्गणा है नहीं ना, तो कार्बन वर्गणा नहीं कह सकते वहां पे हम। तो आप, इसलिए मैंने कहा कि सिद्ध भगवान की स्थापना की बात है तो वहां एक जो अंतिम पुरुषाकार तो है ही उनका, क्योंकि उनका आकार तो वही है, अंतिम पुरुषाकार जो है।
अच्छा।
तो उस उस दृष्टि से कह सकते हैं पुरुषाकार तो वास्तव में कहा तो उसी दृष्टि से जा रहा है, उस आकार को कहा तो उसी दृष्टि से जा रहा है जो कामन वर्गणाओं का आकार था। आकार कामन वर्गणाओं था ना, तो आकार तो वही है, तो वो भी कह सकते हैं हम। तो उसको समझ लेना अपने हिसाब से। तो सूक्ष्म है जो कामन स्कंद आदि बहुत परमाणुओं के स्कंद है, परंतु इंद्रिय गम्य नहीं है, उन्हें सूक्ष्म कहते हैं। हमारे ज्ञान का विषय नहीं है। और सूक्ष्म सूक्ष्म अति सूक्ष्म स्कंद अथवा परमाणु को भी सूक्ष्म सूक्ष्म कह दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
हालांकि पंचास्तिकाय में परमाणु को नहीं कहा गया है, वहां स्कंद के छह भेद किए हैं,
हम्म।
लेकिन परमाणु को भी सूक्ष्म सूक्ष्म के खाते में डाल सकते हैं। पुद्गल द्रव्य के छह भेद करें तो, स्कंद के छह भेद करेंगे तो बात अलग है, पुद्गल द्रव्य के छह भेद कहें तो परमाणु को भी इसमें डाल सकते हैं। सूक्ष्म सूक्ष्म तो है ही है, वो अति सूक्ष्म है वो भी। इस प्रकार इस लोक में प्रचुर प्रसार पुद्गल द्रव्य का ही है।
हम्म।
परमाणु को क्यों नहीं कह सकते सूक्ष्म सूक्ष्म? कह भी नहीं सकते और कह भी सकते हैं, दोनों बातें हैं। क्योंकि पंचास्तिकाय में जो सूक्ष्म सूक्ष्म कहा है वो भी द्वि अणुक को कहा है, द्वि अणुक को सूक्ष्म सूक्ष्म कहा है, एक अणु को नहीं कहा है वहां पे सूक्ष्म सूक्ष्म पंचास्तिकाय में।
दिखाई नहीं देता तो कह सकते हैं।
तो परमाणु को नहीं कहा जा सकता, लेकिन एक एक अपेक्षा कह सकते हैं, उस खाते में डाल दिया।
हम्म।
ठीक है, मी सूक्ष्म सूक्ष्म के खाते में डाल दिया हमने, एक अणु को भी दो अणु को भी, ऐसा मान के उसको कह सकते हैं एक अपेक्षा से बस।
हम्म।
उसमें उदाहरण के लिए क्या आएगा साहब?
किसमें?
शुद्ध।
गरम।
सूक्ष्म में।
नहीं, सूक्ष्म सूक्ष्म में तो उदाहरण के लिए कुछ भी नहीं आएगा, उदाहरण बनी उदा, उसका उदाहरण बनेगा नहीं, क्योंकि क्योंकि जो आपको जो वर्णना दिखाई, जो वर्णना होती है वो दिखाई भी नहीं दे रही हमको, वो सारी वर्णना सूक्ष्म में आती है।
अच्छा।
जो जो भी वर्गणा है वो वर्गणा तो आती है सूक्ष्म में। तो अब वो सूक्ष्म सूक्ष्म हमको हाँ उसका उदाहरण कुछ बनेगा नहीं।
हाँ जैसे एक परमाणु दो परमाणु है दिखते
द्वि अणु आदि पर्याय है, द्वि अणु आदि स्कंद की, तो वो कुछ बनेगा नहीं उसका उदाहरण। कुछ हो तो देख लेना आगम में, मैंने तो कहीं पढ़ा नहीं ऐसा कोई उदाहरण सूक्ष्म सूक्ष्म हो।
जब परमाणु बड़ा सूक्ष्म है तो स्कंद रूप है तो शुद्ध परमाणु कैसे हो जाएगा सूक्ष्म? जब सूक्ष्म
नहीं नहीं, सूक्ष्म की नहीं कह रहे, सूक्ष्म सूक्ष्म की कह रहे हैं।
ले लिया कामा बड़ा
हाँ
नहीं सूक्ष्म में क्या है?
नहीं, सूक्ष्म में तो कार्मण
सूक्ष्म
लिखा है ना।
वर्गणा है, जो वर्गणा है ना, जो समूह है।
सूक्ष्म में क्या है? कामा बड़ा सूक्ष्म है ना वो स्कंद रूप है। वो सूक्ष्म है। आप पसंद नहीं हटेगी ना।
क्या कह रहे हैं कार्मण वर्गणा?
जैसे कामा बड़ा है वो सूक्ष्म में लिया वो तो स्कंद हो गया। वो स्कंद हो गया ना। अब शुद्ध परमाणु है वो तो स्कंद है नहीं।
तो आपकी आवा, आपकी आवाज आपकी आवाज कट रही है। आप ये कहना चाह रहे हैं कि स्कंद जो है वो सूक्ष्म में आ गया तो परमाणु सूक्ष्म सूक्ष्म में आएगा।
उसे केस में लेंगे आप।
किसको?
हाँ हाँ परमाणु किसमें लें?
देखो मैं बताता हूँ, सुनो सुनो सुनो, आप आपकी आवाज तो कट के आ रही है, आपकी आवाज नहीं आ रही मेरे पास प्रॉपर, मैं बता देता हूँ, लेकिन जो आप क्या कहना चाह रहे हैं जो मैं समझा हूँ।
जब सूक्ष्म में आपने परमाणु बड़ा ले ली तो
देखो जो सूक्ष्म जिसको कहा जा रहा है ना, उसमें दो चार अणु नहीं है, बहुत सारे अणु मिलकर बनी हुई स्कंद स्कंद है। बहुत सारे अणुओं से मिलकर बना हुआ स्कंद है, कोई दो चार अणु नहीं है उसमें मात्र।
हम्म। हम्म
बहुत सारे अणुओं से मिलकर बना हुआ स्कंद है, उसको सूक्ष्म में डाला है। और दो दो तीन चार पाँच दस बीस पचास साठ सौ दो सौ इतने अणुओं से मिलकर बनी है, इतने अणुओं से मिलकर बनी है, उसको सूक्ष्म सूक्ष्म में डाला है।
हाँ। हम्म।
है ना?
और एक
क्योंकि जो क्योंकि जो वर्गणाएँ है ना, वो वर्गणाएँ कोई न- ऐसा नहीं सौ दो सौ अणुओं से मिलकर बनी हो, संख्यात असंख्यात अणुओं से मिलकर बनी है वो भी।
अरे
वर्गणा भी, वर्गणा में कोई दो चार अणु या सौ दो सौ अणु नहीं है, उसमें भी संख्यात असंख्यात अणु है वर्गणा में भी।
भाई सूक्ष्म बात है।
लेकिन वो इंद्रिय गम्य नहीं है, बस सूक्ष्म इसलिए कहा है उसको कि वो इंद्रिय गम्य नहीं है। है तो बहुत सारे अणुओं का समूह है, बहुत सारे परमाणुओं का समूह है, लेकिन वो इंद्रिय गम्य नहीं है, इसलिए सूक्ष्म है।
सुनिएगा हम्म हम्म।
और जो दो चार अणुओं से मिलकर बनी है, बहुत कम अणु है जिसमें, उसको कह दिया सूक्ष्म सूक्ष्म, या फिर परमाणु को भी कहीं कहीं सूक्ष्म सूक्ष्म कहा जा सकता है।
हाँ उसको कह दिया है सूत्र सूत्र।
हाँ, इस प्रकार इस लोक में प्रचुर प्रसार पुद्गल द्रव्य का ही है। जहां देखो वहां पुद्गल द्रव्य ही है, तो ठसाठस भरी हुई है। ठीक है, तो ये तो पुद्गल द्रव्य के बारे में आया। एक चीज और है पुद्गल द्रव्य के बारे में, स्पर्श रस गंध वर्ण, ये चार गुण कहे हैं।
हम्म।
तो शब्द पुद्गल में नहीं आता क्या?
हम्म।
शब्द तो पर्याय है।
शब्द को पर्याय में लिया है।
इसको
हाँ कि देखो पुद्गल जो है उसको अशब्द कहा है, शब्द रूप नहीं है, क्योंकि शब्द उसका गुण नहीं है और वास्तव में परमाणु शब्द रूप होता भी नहीं है।
हम्म।
परमाणु शब्द रूप नहीं होता है क्योंकि शब्द रूप क्या होता है, स्कंद में होता है शब्द। जो स्कंद बनते हैं ना, स्कंदों के टकराने से शब्द उत्पन्न होता है, इसलिए वो स्वभाव नहीं है, मी स्वरूप नहीं है वो पुद्गल का, पुद्गल का स्वरूप नहीं है शब्द।
हम्म। हम्म।
इसलिए पुद्गल के चार ही गुण कहे जाते हैं, स्पर्श रस गंध वर्ण। शब्द नहीं कहा जाता क्योंकि शब्द उसका गुण नहीं है, उसका स्वरूप नहीं है पुद्गल का शब्द।
हम्म।
इसलिए पंचास्तिकाय में पुद्गल को अशब्द कह के, अशब्द कह के पुकारा है।
इंद्रिय में तो आएँगे वो। इंद्रिय में तो आएँगे कर्ण।
हाँ
कर्ण इंद्रिय में तो आएगा ना।
नहीं, मैं वही कह रहा हूँ, स्कंदों, स्कंद में शब्द बनते हैं, परमाणु में नहीं बनते शब्द।
अरे पुद्गल का पता
इसीलिए शब्द जो है वो पुद्गल का स्वरूप नहीं है, पुद्गल का गुण नहीं है वो, वो गुण पुद्गल का नहीं है।
हम्म। सही है।
पंचास्तिकाय में ऐसा लिखा कि स्कंदों के टकराने से शब्द उत्पन्न होता है। जो स्कंद बनते हैं, स्कंद आपस में टकराते हैं तो शब्द उत्पन्न होते हैं।
हम्म।
इसलिए पर्याय है।
वहां शब्द कहे हैं दो और चार प्रकार के,
हम्म।
भाषात्मक, अभाषात्मक। फिर भाषात्मक के दो सब, भाषात्मक के दो हैं, अक्षरात्मक, अनक्षरात्मक।
जी।
आत्मा।
और अभाषात्मक के भी दो हैं, वैश्वचित और प्रायोगिक।
हम्म।
बहुत कुछ दिया।
ऐसे मैं चार प्रकार के किए हैं, वो सब स्कंद की अपेक्षा से कहा है, लेकिन परमाणु में शब्द नहीं होता है। इसीलिए पुद्गल द्रव्य का स्वरूप की जब बात करेंगे तो हम शब्द को ये नहीं कह सकते कि पुद्गल द्रव्य का स्वरूप है, क्योंकि परमाणु का नहीं है वो स्वरूप, क्योंकि वो शुद्ध परमाणु का नहीं है।
आवाज़ उठाई ना।
ये कह सकते हैं शुद्ध पुद्गल द्रव्य का स्वरूप नहीं है वो, लेकिन स्पर्श रस गंध वर्ण तो स्वरूप है।
अशुद्ध पर्याय है। हम्म।
ऐसा हो सकता है क्या कि जैसे जल है तो जल पुद्गल है, अब जल में स्पर्श है, गंध है, वर्ण है, लेकिन रस तो है ही नहीं
हम्म। हम्म। रस रस तरलता है ना।
है।
तरलता तो रस ही होती है तरलता।
और अग्नि में तो रस भी नहीं है और गंध भी नहीं है।
दिखाई नहीं।
गंध है अग्नि की गंध आता ही।
अग्नि
नहीं, वो गंध अग्नि की कोई ना आती है, वो गंध तो पदार्थों की आती है जो जलते हैं।
अग्नि की गंध नहीं। अग्नि की उष्णता है गंध कहाँ है?
जो ज, जो जलते हैं उनकी गंध आती है, अग्नि की गंध नहीं आती। अग्नि में गंध है नहीं, तो अग्नि में गंध नहीं है क्या?
अग्नि में उष्णता है।
दिखाई
अग्नि में गंध है कि नहीं फिर?
उष्णता
ये प्रश्न ये प्रश्न मैं कहीं और नहीं पूछता, आपसे पूछ रहा हूँ क्योंकि आपने पंचतास्तिकाय पढ़ा है इसलिए।
सभी गुण समय हम्म। हम्म। इन लोगों ने पढ़ा हमने नहीं पढ़ा।
देखो वहाँ पे ऐसा, वहाँ पे लिखा है कि अग्नि में स्पर्श और वर्ण तो है व्यक्त, और रस और गंध है अव्यक्त,
हम्म व्यक्त अव्यक्त हम्म
अव्यक्त सही है।
हम्म।
हाँ कई चीज अव्यक्त रहते हैं।
है ना। और जल में स्पर्श, गंध और वर्ण व्यक्त हैं, रस अव्यक्त है।
हम्म।
हम्म सही बात।
तो जरूरी नहीं है चारों गुण दिखाई दें हमको, लेकिन गुण चारों होते हैं।
व्यक्त
अग्नि भी गंध से रहित नहीं है, रस से रहित नहीं है, चाहे हमको रस दिखाई नहीं दे रहा, गंध दिखाई नहीं दे रही, आ नहीं रही हमको गंध, लेकिन फिर भी गंध से रहित नहीं है, क्योंकि पुद्गल द्रव्य स्पर्श रस गंध वर्ण से रहित नहीं होता। ठीक है, आगे चलते हैं, नहीं तो समय तो हो ही रहा है, पूरा करना है ये। हाँ, सात तत्व पूरे करने हैं आज।
हो गया ये भी।
धर्म द्रव्य पे चलते हैं।
वो तो कल हो जाएँगे।
से, सेम
या
समझ में आ जाएँगे ना पढ़े तो कई बार है अंदर नहीं बैठे समझ।
गतिशील,
आज समझ में बैठ रहा है आज।
हाँ नहीं पढ़े तो कई बार है कुछ भी।
खाली पढ़ने से क्या फ़ायदा जब तक दिमाग में नहीं।
देखो क्या कह रहे हैं धर्म द्रव्य में, सेम गतिशील जीव और पुद्गलों को गति करने में सहकारी गुण संयुक्त लोक प्रमाण एक द्रव्य है। धर्म द्रव्य एक प्रदेशी है कि बहुप्रदेशी है?
बहुप्रदेशी।
एक परदेसी
न बहु
हाँ,
नहीं तो
धर्म तो बहुप्रदेशी है बहुप्रदेशी।
वैसे एक आकार एक।
धर्म द्रव्य बहुप्रदेशी है।
ना एक है वैसे तो अकेला ही है।
हाँ बहुप्रदेशी वैसे एक।
धर्म द्रव्य निश्चय से एक प्रदेशी है और व्यवहार से बहुप्रदेशी है।
एक है हाँ। बहुप्रदेशी वो तो कही। हम्म,
निश्चय से एक प्रदेशी कहा जाता है उसको, निश्चय से उसको एक प्रदेशी कहा जाता है।
तो है नहीं फिर।
व्यवहार से बहुप्रदेशी है क्योंकि बहुप्रदेशों में फैला हुआ है, एक ही है और बहुप्रदेशों में बहुप्रदेशी है, लेकिन निश्चय से वो एक प्रदेशी कहा जाता है।
एक कहते हैं हाँ। हम्म।
ये पंचास्तिकाय में ही है।
जब ये दिखते तो है नहीं इनको मानते क्यों है साहब?
एक अखंड द्रव्य।
हाँ
ये धर्म द्रव्य दिखता तो है नहीं और खाली आरोप आता है इन पे।
हाँ, दिख नहीं, धर्म द्रव्य दिखाई तो देगा ही नहीं ना, अमूर्तिक है वो तो, दिखाई कैसे देगा आपको?
प्रयोग दिखाई देता तो है। हाँ, केवल पुद्गल दिखेगा।
ना अधर्म दिखाई देता है इनको मानते क्यों है अपने जैन धर्म में?
सब अमूर्त सब अमूर्तिक हैं।
तो आत्मा भी तो दिखता नहीं है क्यों मानते हो?
नहीं देखो, नहीं देखो <laughs> बात तो सही है।
पुद्गल और क्रियावती शक्ति के है दोनों तरफ़ में अपने
देखो, देखो,
अरे
शक्ति से करते हैं तो।
धर्म दिखाई तो बहुत कुछ नहीं दे रहा है,
हम्म।
दिखाई तो आपको सर्वज्ञ भी नहीं दे रहे,
अरे अपने ही नहीं दिख रहा है। आँखों से नहीं
दिखाई तो आपको सर्वज्ञ भी नहीं दे रहे, सिद्ध भी नहीं दे रहे, दिखाई तो आपको, आपको कहाँ दिखाई दे रहे हैं? आपको अपनी आत्मा दिखाई नहीं, आपको अपनी आत्मा नहीं दिखाई दे रही, क्या दिखाई दे रहा है
आँखों से आत्मा भी नहीं दिख रही।
आगम
आपको?
नहीं माना।
पुद्गल के अलावा क्या दिखाई दे रहा है?
आगम से
फिर तो पुद्गल के अलावा कुछ है ही नहीं
तो ज्ञान तो हम ज्ञान से मालूम पड़ रही है आत्मा तो।
नहीं वो तो आगम से मालूम हाँ, आगम से।
है।
आत्मा का भी ज्ञान से मालूम पड़ रहा है पड़ रहा है ना हमको।
ध- ज्ञान से तो धर्म अधर्म का ही मालूम पड़ रहा है,
अरे नहीं इसमें
हम्म।
ज्ञान से तो धर्म अधर्म का भी पता चल रहा है, आकाश का ही पता चल रहा है।
मैं एक दिन आपने कही ना ये तो कुछ काम के ही नहीं है। धर्म द्रव्य और धर्म द्रव्य।
अरे का अरे देखो, काम के तो आश्रय बंद भी नहीं है, संबंध जरा मुझ भी नहीं है काम के तो।
आलोकाकाश में है ही नहीं ये द्रव्य।
जब काम की बात की जाएगी तो काम के तो आश्रपन संबंध निद्रा मोक्ष भी नहीं है।
मेरा जीव
काम का तो मैं ही हूँ सब।
हाँ, काम का तो एक गायक भाव है बस, नव तत्वों में छुपी हुई जो आत्मज्योति है। एक प्रश्न पूछा था मैंने आपसे, कर वो तो रह ही गया, चलो उसकी बात करेंगे बाद में, पहले ये पढ़ लेते हैं। धर्म द्रव्य स्वयं गतिशील जीव और पुद्गलों को गति करने में सहकारी गुण संयुक्त लोक प्रमाण एक द्रव्य है। जीव द्रव्य कितने हैं?
अनंत।
जीव अनंत अनंत।
असंख्यात
अनंत है कि अनंत अनंत है?
पुद्गल
अनंत अनंत।
अनंत अनंत पुद्गल है।
अनंत अनंत है पुद्गल अनंत अनंत जीव अनंत।
ये तो अनंत है।
हाँ, जीव अनंत हैं, पुद्गल अनंत अनंत हैं, धर्म अधर्म आकाश एक हैं और
पुद्गल अनंत अनंत। हाँ। एक एक है।
ठीक है।
काल असंख्यात हैं।
हाँ,
हम्म।
ठीक है, यहाँ कह रहे हैं एक एक द्रव्य है।
ठीक।
धर्म द्रव्य कैसा है कि एक ही है। धर्म द्रव्य में दो पना नहीं है कि धर्म द्रव्य दो हो गए हों, कि धर्म द्रव्य एक ही है, इसीलिए एक प्रदेशी कहा है उसको, क्योंकि वो अखंड है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि वो अखंड है, ऐसा नहीं है कि इस प्रदेश का अलग है उस प्रदेश का अलग है, एक ही है लेकिन अखंड है।
हम्म।
पूरे लोकाकाश में एक ही धर्म द्रव्य व्याप्त है,
चलो।
इसलिए वो अखंड है, इसलिए निश्चय से एक प्रदेशी कहा है उसको।
हम्म।
और व्यवहार न्याय से उसको बहुप्रदेशी कहा जाता है, असंख्यात प्रदेशी कहा जाता है कि असंख्यात प्रदेशी है।
ऐसे आत्मा को कह लो।
हैं? हाँ हाँ, आत्मा को भी कहा जाएगा ऐसी कि अखंड अखंड है आत्मा भी, तो निश्चय से एक प्रदेशी है।
ऐसे आत्मा को कह लो। एक ही हुआ ना वो। हाँ, ज्ञान का घनपिंड एक है। एक है ज्ञान का घनपिंड है।
निश्चय से तो एक प्रदेशी है और व्यवहार से बहुप्रदेशी है, क्योंकि प्रदेश की अपेक्षा कहा जा रहा है, प्रदेश की अपेक्षा बात है वो तो तो एक प्रदेशी और बहुप्रदेशी है उसकी अपेक्षा।
हाँ, बस है।
ठीक है कि धर्म,
गुणों की अपेक्षा बोलेंगे बहुप्रदेशी, गुणों की अपेक्षा।
हाँ
गुणों की अपेक्षा बहुप्रदेशी है आत्मा। अनंत गुण है।
नहीं, अनंत अनंत गुणों की अपेक्षा भी अनंत गुणों की अपेक्षा कहा जाएगा, लेकिन वो व्यवहार से कथन हो गया, क्योंकि गुणों की बात ही व्यवहार से है, गुण का भेद ही व्यवहार में है ना।
एक
तो बहुप्रदेशी जब भी कहा जाएगा
हम्म।
ज्ञान का एक घनपिंड है।
व्यवहार से कहा जाएगा, चाहे वो आत्मा हो, चाहे धर्म द्रव्य हो, चाहे अधर्म द्रव्य हो, बहुप्रदेशी कहा जाएगा।
आत्मा के।
स्वभाव से निश्चय से एक प्रदेशी है और व्यवहार न्याय से बहुप्रदेशी है।
हाँ अखंड है। हम्म।
हम्म। एक ज्ञान का एक घनपिंड है।
ठीक है, तो धर्म द्रव्य भी ऐसा ही है। अब यहाँ भी पांच अस्तिकाय की नाम लेंगे, अभी यहाँ पे पांच अस्तिकाय का नाम आएगा ही,
आत्मा ज्ञान का एक घनपिंड। हम्म।
है ना। तो क्या कह रहे थे, हाँ, कि वो जो स्वयं गतिशील हैं, स्वयं गतिशील को गति कराने में सहकारी है, गति कराती नहीं है।
चलेगा।
ठीक है, ये परिभाषा आपने पढ़ी हुई है, क्लियर है आप सबको, इसमें
हम्म।
नमाज पता।
तो कोई डाउट नहीं है कि वो गति तो अपने आप कर रहे हैं,
जीव पुद्गल गुण।
पुद्गल और जीव भी गति करती है।
लेकिन गति कराने में निमित्त है एक बात तो ये, गति कराने में निमित्त है।
हम्म।
दूसरी बात ये, गतिशील को गति कराने में निमित्त है, हर किसी को गति कराने में निमित्त नहीं है।
हम्म।
निमित्त भी हर किसी को नहीं है गति कराने में। जो गतिशील है,
हम्म।
हम्म
गतिशील को ही गति कराने में निमित्त है।
निमित्त है।
हम्म। सहयोगी है अनुकूल।
हाँ कि गति, क्योंकि देखो जैसे कोई व्यक्ति रुका हुआ है,
हम्म।
तो रुका हुआ है और वो चला, तो जब वो चलना स्टार्ट किया उसने, फिर फिर धर्म द्रव्य निमित्त हुआ।
ये धर्म धर्म हम्म।
यदि धर्म द्रव्य चलाने में निमित्त भी हो तो फिर तो क्या होगा, हम रुके हुए हैं और चलने लग जाएँगे अपने आप, अपने आप चलने नहीं लग जाएँगे, क्योंकि धर्म द्रव्य गतिशील को गति कराने में निमित्त है, रुके रुके हुए को गति कराने में निमित्त नहीं है। है ना, ये इतना ध्यान रखना। मछली का एग्जाम्पल आता है, फेमस एग्जाम्पल है, आप सबने पढ़ा हुआ है, पंचास्तिकाय में आया भी है, पिचासी छियासी नंबर की गाथा ऐसा है, वहां पे आया है, चौरासी पिचासी नंबर की गाथा में आया है मछली का एग्जाम्पल, कि वहां स्वयं गमन नहीं करता है, स्वयं गमन नहीं करता है, दूसरों को गमन नहीं कराता है।
हम्म हम्म। हम्म।
धर्म द्रव्य स्वयं गमन करता नहीं है, दूसरों को गमन कराता नहीं है, और स्वयं गमन करते हुए जीव और पुद्गलों को गमन में निमित्त बनता है। बस
हम्म।
इतना हो रहा है, हम चल रहे हैं तो उसमें धर्म द्रव्य निमित्त बन रहा है, धर्म द्रव्य की वजह से चल पा रहे हैं। कहा यह जाता है कि धर्म द्रव्य की वजह से चल पा रहे हैं, चल अपनी शक्ति से रहे हैं, अपनी तो क्रियावती शक्ति है उसके कारण चल रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म,
अधर्म द्रव्य में भी यही है।
कहा जाए
ठहरने में।
अधर्म द्रव्य में भी क्या है कि जीव और पुद्गलों को गति पूर्वक स्थिति करने में सहकारी गुण संयुक्त लोक प्रमाण एक द्रव्य है। परिभाषा वही है, वहां गतिशील और यहाँ गति पूर्वक स्थिति करने को, जो चलते हुए चलते हुए को रुकने में निमित्त है, रुके हुए को रुकने में निमित्त नहीं है।
हाँ पूर्वक स्थिति पूर्वक हाँ। हम्म।
है ना। अब यहाँ हम बैठे हुए हैं आधा घंटे, पौन घंटे से, पौन घंटे से हम बैठे हुए हैं, तो अधर्म द्रव्य की वजह से बैठे हुए हैं क्या? रुके हुए किसकी वजह से रुके हुए हैं हम? अधर्म द्रव्य की वजह से
अपने से।
अपने से हम रुक रहे हैं।
नहीं तो हम हम पौन घंटे से रुके हुए हैं, अपने से रुके हुए हैं, लेकिन ये रुके होने में अधर्म द्रव्य निमित्त है कि नहीं है?
धर्म अनिमित्त है धर्म द्रव्य।
नहीं, निमित्त भी नहीं है।
अच्छा।
हम जो पौन घंटे से बैठे हुए हैं ना, इसमें अधर्म द्रव्य निमित्त नहीं है, ये बताना चाह रहा हूं मैं।
हम्म।
हम जब बैठे थे पौन घंटे पहले जब बैठे थे ना हम, उस समय अधर्म द्रव्य
हम्म। जब निमित्त
तब निमित्त
निमित्त था, उस समय अधर्म द्रव्य निमित्त था बैठने में।
जब निमित्त था जब निमित्त था।
अभी तो हमको अवगाहन मिला हुआ आकाश के थ्रू बस, अभी अधर्म द्रव्य निमित्त नहीं है, हम अपनी क्रियावती शक्ति से बैठे
हम्म। आकाश। हम्म।
सही है सही है।
हुए हैं, अधर्म द्रव्य निमित्त नहीं है अभी बैठने में हमारे में।
आकाश जगह दे रहा है हमें।
अभी हमारे रुके होने में अधर्म द्रव्य निमित्त नहीं है।
हम्म।
जब हम बैठे थे तब निमित्त था, अब पौन घंटे से तो हमको अपनी शक्ति से बैठे हुए हैं और आकाश के थ्रू हमको अवगाहन मिल रहा है,
हम्म। हम्म सही।
इतना है। मैं इसका अर्थ यह है गति पूर्वक स्थिति करने में कि रुके हुए को, इसलिए मैंने कहा रुके हुए को नहीं रोकता धर्म द्रव्य, रुके हुए को रोकने में निमित्त भी नहीं है, चलते हुए को रोकने में निमित्त है।
हम्म।
हम्म।
इसलिए उसकी परिभाषा में ये शब्द इंपॉर्टेंट है, धर्म द्रव्य अधर्म द्रव्य की परिभाषा में। हम लोग क्या कह देते हैं, जो रोकने में निमित्त, जो चलने में निमित्त है वो धर्म द्रव्य, जो रुकने में निमित्त है वो धर्म द्रव्य। ये परिभाषा गलत है।
हम्म, गति।
गति पूर्व स्थित।
चलते चलते, हाँ, गति पूर्वक गति कराने में निमित्त है वो धर्म द्रव्य है, और गति पूर्वक स्थिर कराने में जो निमित्त है वो अधर्म द्रव्य है।
हम्म। मैंने मुक्ति करानी हम्म सही है।
स्थिर को स्थिर कराने में निमित्त नहीं है अधर्म द्रव्य।
हम्म।
ठीक है, ये ध्यान रखना। आकाश द्रव्य पे चलते हैं।
अब ध्यान रहेगा। हम्म।
नहीं, आज अजी तत्व भी नहीं हो पाएगा पूरा शायद, है, चलो देखते हैं।
नहीं नहीं हो पाए। नहीं।
आकाश द्रव्य क्या कह रहा है कि सर्व द्रव्यों को अवगाहन हेतुत्व लक्षण संयुक्त लोकालोक प्रमाण एक द्रव्य है। धर्म द्रव्य में क्या कहा था? लोक प्रमाण एक द्रव्य। अधर्म द्रव्य में क्या कहा था? लोक प्रमाण एक द्रव्य। और आकाश द्रव्य में क्या कह रहे हैं? लोकालोक प्रमाण एक द्रव्य है, क्योंकि वो लोक में भी है और लोक में भी है।
हम्म। हम्म, आलोक में भी है।
द्रव्य एक ही है, जिसमें समस्त द्रव्य पाए जाएं उसे लोक कहते हैं, और जहां केवल एक आकाश ही है उसे अलोक कहते हैं।
हम्म।
दोनों की सत्ता भिन्न नहीं है। ऐसा नहीं है कि लोकाकाश अलग है और लोकाकाश अलग है, एक ही सत्ता है।
एक ही है।
अच्छा, अब ये काल द्रव्य की बात तो आएगी आगे, तो तभी तभी बात करेंगे। जिसमें समस्त द्रव्य पाए जाएं उसे लोक कहते हैं, और जहां केवल एक आकाश ही है उसे अलोक कहते हैं। दोनों की सत्ता भिन्न नहीं है, एक ही द्रव्य है, उसका गुण भी एक ही है, उसकी पर्याय भी एक ही है। ऐसा नहीं हो, ऐसा नहीं है कि लोकाकाश के गुण पर्याय अलग हों और लोकाकाश के गुण पर्याय अलग हों।
हाँ, एक ही है पूरा।
एक ही द्रव्य है और उसके मी से परिणमन भी एक ही हो रहा है, गुणों का परिणमन गुण भी एक है, गुण का परिणमन भी एक है, कुछ भी भिन्न भिन्न नहीं है, सत्ता बिल्कुल भिन्न नहीं है।
हम्म।
लोकाकाश और लोकाकाश की एक ही द्रव्य है।
हम्म।
काल द्रव्य में देखो क्या कह रहे हैं, सर्व द्रव्यों को बर्तना हेतुत्व लक्षण संयुक्त लोक के एक एक प्रदेश पर स्थित एक एक प्रदेश मात्र असंख्यात द्रव्य हैं। सर्व द्रव्यों में परिणमन का हेतु है, वर्तना का हेतु है, परिणमन में निमित्त है।
हम्म, काल द्रव्य।
वो संयुक्त लोक के एक एक प्रदेश पर स्थित एक एक प्रदेश मात्र असंख्यात द्रव्य हैं।
हम्म,
ठीक है, क्या कह रहे हैं कि प्रदेश क्या होता है, किसे कहते हैं प्रदेश?
जितना स्थान घेरता है,
कि जो क्षेत्र की सबसे छोटी इकाई है।
जितना स्थान क्षेत्र का जितना स्थान घेरता है।
हाँ, जो सबसे छोटी इकाई है, सरल शब्द में कहें तो सबसे छोटी इकाई है क्षेत्र की, सबसे छोटा भाग है, उसको कहते हैं प्रदेश।
एक परमाणु का भी है।
तो एक प्रदेश पर एक कालाणु है, एक दूसरे प्रदेश पर दूसरा कालाणु है, तीसरे प्रदेश पर तीसरा कालाणु है, चौथे प्रदेश पर चौथा कालाणु है। ऐसे वो काल द्रव्य हैं। सर्व द्रव्यों को बरतना हेतुत्व लक्षण संयुक्त लोक के एक एक प्रदेश पर स्थित एक एक प्रदेश मात्र असंख्यात द्रव्य हैं।
सही।
उसके परिणाम के निमित्त से समय आवली आदि व्यवहार काल है, कि ये तो क्या है, व्यवहार काल है। मेरा प्रश्न दूसरा है कि काल द्रव्य परिणमन कराता है, ठीक है, निमित्त निमित्त कह लो, निमित्त अपेक्षा काल द्रव्य परिणमन कराता है। तो और काल द्रव्य कहाँ पाया जाता है, लोक में कि अलोक में?
लोक में।
लोक में। तो अलोकाकाश का परिणमन कैसे हो रहा है?
हो ही नहीं रहा।
हाँ,
<laughs> जब वहाँ है ही नहीं कारण जब निमित्त अपने अपने से ही हो रहा है परिणमन उसका नहीं निमित्त तो है ही नहीं वहाँ।
जिन्होंने पंचास्तिकाय पढ़ा है उनसे मैं उम्मीद करूँगा आंसर की।
हाँ इन नहीं पढ़ा है हमने नहीं पढ़ा।
हम नहीं बता सकते।
बता भैया।
ऐसा तो नहीं हो सकता परिणमन नहीं हो रहा है, परिणमन है तो
जब
आकाश में तो हाँ
द्रव्य होता ही नहीं है।
परिणमन तो हो रहा है।
एक अखंड द्रव्य है एक अखंड द्रव्य
परिणमन तो हो रहा है।
परिणमन तो हो ही रहा है कि परिणमन,
आकाश द्रव्य का परिणमन तो माना जाएगा।
हाँ, क्योंकि परिणमन है तो द्रव्य होता ही नहीं है, तो परिणमन तो हो रहा है।
हाँ, बिना परिणमन के द्रव्य नहीं
लेकिन
एक अखंड
होगा।
अब, लेकिन लेकिन बात यह है कि अ- हाँ
द्रव्य है ना एक अखंड द्रव्य है। काल द्रव्य आकाश द्रव्य एक अखंड है। आकाश द्रव्य एक अखंड द्रव्य है।
हाँ, लेकिन परिणमन हो रहा है।
हाँ देखो, मैंने प्रश्न इसलिए पूछा बस कि पंचास्तिकाय में इसके लिए उदाहरण दिया है और स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में दिया है, पहले अधिकार में दिया है।
बाँस का
छब्बीस नंबर की गाथा इसी के लिए कही है।
बस लंबे बाँस का दिया है उदाहरण।
हाँ, डो बाँस का, डोरी का, कि जैसे जैसे बाँस है तो बाँस को हमने यहाँ पे हिलाया, यहाँ पे हमने उसको बजाया बाँस को, यहाँ कंपन आया, तो वो कंपन यहीं पर नहीं आया, पूरे बाँस में आता है।
डोरी का दिया डोरी दिया पूरे में आ गया। हम्म।
है ना। जै ऐसे ही लोक लोक कालाणु लोकाशा लोकाकाश में है, तो जब लोकाकाश का परिणमन हो रहा है कि द्रव्य एक ही है, वो बाँस एक ही है पूरा, तो यहाँ पे कंपन हुआ तो पूरे बाँस में कंपन हो रहा है।
हम्म,
वैसे ही लोकाकाश का परिणमन हो रहा है तो लोकाकाश का परिणमन तो हो ही रहा है क्योंकि द्रव्य एक ही है।
पूरे में होगा।
वहाँ डोरी का एग्जाम्पल भी लिया कि डोरी है,
एक अखंड द्रव्य है।
डोरी का दिया है हाँ डोरी पूरी हिलती है।
डोरी लटक रही है तो परिणमन ऐसा नहीं डोरी का यहाँ का परिणमन हो रहा है, यहाँ का परिणमन नहीं हो रहा है। तो जैसे डोरी एक ही है उसका पूरे का परिणमन हो रहा है, चाहे बंधी हुई एक जगह पर है। वैसे ही लोकाकाश में कालाणु है, लेकिन लोकाकाश का परिणमन हो रहा है तो लोकाकाश का तो हो ही रहा है क्योंकि आकाश द्रव्य एक ही है।
ये
हम्म।
ठीक है, मैंने प्रश्न इसलिए पूछा बस पंचास्तिकाय में उसका उदाहरण दिया गया है इसलिए। क्या कह रहे हैं यहाँ, उसके परिणाम के निमित्त से समय आवली आदि व्यवहार काल है। निश्चय निश्चय काल क्या है?
जो
बचना हेतु
हम्म, निश्चय काल क्या है?
जो
ये समय आवली आदि तो क्या है कि ये तो व्यवहार काल हो गया।
ये तो व्यवहार ये तो व्यवहार काल है ये तो व्यवहार काल है समय घंटा घड़ी आदि तो
निश्- निश्चय काल क्या है?
क्या,
ध्यान नहीं आ रहा।
ध्यान नहीं निश- जो
निश्चय काल है जो एक प्रदेश पर एक कालाणु है।
स्थित है इसमें निश्चय
हम्म।
वो जो कालाणु है वो कालाणु है निश्चय काल।
हम्म, एक प्रदेश में एक काम
और उसके उसके परिणमन के निमित्त से जो हमको बाहर में आवली, महीने, वर्ष, दिन, रात, ये, ये सब चीज का जो ज्ञान हो रहा है, इस काल को कहा जाता है व्यवहार काल।
ये व्यवहार काल है। हम्म
इस प्रकार जीव द्रव्य सहित छह द्रव्य जानना काल के बहुप्रदेश नहीं है, अतः काल के बिना शेष पाँच द्रव्यों को पंचास्तिकाय कहते हैं। पंचास्तिकाय की परिभाषा भी बता दी कि काल द्रव्य में बहुप्रदेशी होने की सामर्थ्य नहीं है, बहुप्रदेशी होता नहीं है वो, इसलिए अस्तिकाय किसको कहते हैं? बहुप्रदेशी हो।
हम्म
तो काल द्रव्य के अलावा बाकी पाँच द्रव्य बहुप्रदेशी हैं, इसलिए उनको पाँच अस्तिकाय, इसलिए पाँच पंचास्तिकाय कहा जाता है कि पाँच अस्तिकाय का वर्णन है उसमें।
हम्म हम्म।
ठीक है, अब ये तो हुए दो मुख्य तत्व, जीव और अजीव। अब इन दो के संबंध से पाँच पर्याय, पाँच तत्व उत्पन्न होते हैं। ठीक है, इन दो के संबंध से पाँच तत्व उत्पन्न होते हैं। वो पाँच तत्व क्या हैं उनकी चर्चा कल करेंगे। चर्चा तो आज ही करनी थी, क्योंकि कल नया विषय आएगा इसमें एक, वो विषय फिर आधे से लेना पड़ेगा।
हम्म।
अभी वो कितना टाइम लगेगा? आ, आ गए क्या? अभी ज्वाइन कर लिया
डॉक्टर
आ गए
उन्होंने?
साहब आ गए आ गए डॉक्टर साहब। हम्म।
डॉक्टर साहब आ गए।
चलो ठीक है, तो कल ही करेंगे इसकी चर्चा।
वैसे भी नहीं हो पाएगा।
एक डॉक्टर साहब थोड़ा सी एक प्रश्न है।
हाँ बताइए।
एक प्रश्न है डॉक्टर साहब जैसे आपने कहा था कि शब्द शब्द परमाणु नहीं शब्द की बात निकाली थी अभी तो भाषा वर्गणा ये जितनी भी वर्गणाएँ हैं वे सब पुद्गल में ही आती हैं।
हाँ बताइए। हाँ हाँ। हाँ। नहीं, देखो,
आती तो पता नहीं।
शब्द क्यों नहीं?
जो भाषा वर्णना आती हैं ये स्कंद में आती हैं।
हाँ।
स्कंद पुद्गल द्रव्य का ही भेद है, लेकिन शुद्ध पुद्गल द्रव्य नहीं है वो।
हाँ।
वो शुद्ध पुद्गल द्रव्य तो कहा जाता है परमाणु को। जब बहुत सारे परमाणु मिल जाते हैं, मिलकर एक पर्याय बनती है, तो उसको कहा जाता है स्कंद, है ना। तो जो भाषा वर्गणा है, कामान वर्गणा है, ये सब क्या है? स्कंद है। तो जो स्कंद है, स्कंद से शब्द उत्पन्न होता है, परमाणु से नहीं होता। इसलिए मैंने कहा कि वो परमाणु का स्वरूप नहीं है। इसलिए आचार्य कुंद देव ने परमाणु को अशब्द कहकर पुकारा है कि अशब्द है, शब्द शब्द रहित है, वो शब्द नहीं होता परमाणु में, स्कंद में शब्द होता है और वो स्कंदों के टकराने से उत्पन्न होता है। इसीलिए जो शब्द है वो परमाणु पुद्गल का स्वरूप नहीं कहा जाता। पर पुद्गल का स्वरूप जब कहा जाता है तो उसमें स्पर्श, रस, गंध, वर्ण कहा जाता है, शब्द को नहीं कहा जाता। शब्द स्कंद रूप से कह सकते हैं, परमाणु रूप से नहीं कह सकते हम शब्द को।
स्कंद का स्वरूप तो है, स्कंद का स्वरूप स्पर्श रस गंध वर्ण शब्द रूप है, और परमाणु का स्वरूप स्पर्श रस गंध वर्ण रूप है, बस इतना अंतर है वो, और उससे ज्यादा कुछ भी नहीं है।
पर्याय है वो तो।
इतना समझना उसको, स्कंद में आता है सब, परमाणु में नहीं आता।
और प्रदेश की सबसे छोटी इकाई, प्रदेश प्रदेश की सबसे छोटी इकाई को परमाणु ही बोलेंगे।
विचार करना, लेट हो रहा हूँ, लेट हो रहे हैं काफी। हाँ,
हम्म।
नहीं, प्रदेश की सबसे छोटी इकाई को परमाणु नहीं कहा जाता। परमाणु, परमाणु का संबंध प्रदेश से नहीं है।
पुद्गल की।
परमाणु का तुम ये कहेंगे कि जो पुद्गल द्रव्य का सबसे छोटा से छोटा अंश है, जिसका दूसरा विभाजन नहीं किया जा सकता, उसको कहा जाता है परमाणु।
अच्छा।
शुद्ध परमाणु।
उसको कहा जाता है परमाणु, जो छोटा छोटा अंश है। कल बात करेंगे, आप कल प्रश्न पूछ लेना, वो भी इंतजार कर रहे हैं, वो बैठे हैं, तो कल बात कल कल पूछ लेना आप प्रश्न स्टार्टिंग में, तो कल हम बाकी बात करेंगे ना।
अभी करिएगा ये बहुत है।
विचार करना, हम सब भी सात तत्वों के इस श्रद्धान को विपरीत अभिनिवेश रहित आज उत्तम त्याग धर्म है, इस विपरीत श्रद्धान का हम त्याग करें और इस सात तत्वों को यथार्थ रूप से जानते हुए मोक्ष मार्ग में परिवर्तन करते हुए हम सब सिद्धों के बीच जाकर विराजमान हो।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसी मंगल भावना के साथ अभी की बात को यहाँ विराम देते हैं। जिन।